हाई फ्रेंड्स तो मैं फिर से एक बार आप लोग सामने आया हूँ एक बेहधी special offer लेके जो कि सिर्फ ST help viewers के लिए है और इस offer में एक जो सबसे खास बात है जैसा कि मैंने आप लोग से promise किया था अगर कोई भी जो लंबी वीडियो होने वाली होगी तो उसकी मैं दो copy कर दूँगा एक तो होगी वो चार-पांच मिनट की और दूसरी होगी जो all ST help है तो friends इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ भरवली बताने वाला हूँ suppose अगर आप ना समझे तो all ST help follow करे वाली वीडियो में आप लोग के लिए एक लिंक दे दूँगा तो अब आप लोग को कोई भी परहसानी नहीं होनी वाली है और नहीं कोई कमेंट करेंगे कि बहुत लंबी वीडियो बनाते हो तो चलिए friends जो मैं आज का वीडियो है जो में टॉपिक है उस पर मैं बात करता हूँ आज जो मैं वीडियो लाया हूँ जैसे कि लगभग 99% वीवर ऐसे होंगे कि जिनके पास जियो का फोन होगा और उसमें से 90% कस्टमर 399 का रिचार्ज कराते हैं तो friends जो लोग 399 का रिचार्ज कराते हैं खासकर उन लोगों के लिए बेनिफिटेवल है जिहां friends अब सिर्फ आपको 6 रूपय पे करने होंगे और आप 399 का रिचार्ज कर सकते हों और वो कैसे करोगे वो सिर्फ मेरा ट्रिक है बट जो यह कंपनी है जो दे रही है पैसे वो है friends PayPal जिसका नाम हर कोई सुन रखा है कि PayPal 50% ओफ देती है अप्टू 200 बट सब के साथ प क्योंकि PayPal यूज करने के लिए सिर्फ दो चीजों की जरूरत परती है कोई भी इमेल चलेगा और दूसरा हर्ट टाइम जितना हमारा आप साइन अप करोगे अलग अलग डेविट और क्रेडिट कार्ट चाहिए तो friends मैं यह वीडियो में दिखाऊंगा कैसे आप unlimited credit card create कर सकते हो चलिए friends मैं mobile पर चलता हूं और दो मिनिट में आपको बताता हूं क्या क्या करना है और खुद बखुद आप समझ जाओगे कि कैसे आपका रिचार्ड हो जाओगा चलते हैं फोन पर तो friend देख सकते हो कि मैं mobile पर आ गया हूं और बहुत ही छोटे से समय में friend दो मिनिट का भी टाइम नहीं लगेगा और मैं आपको step by step बता दूँगा और समझ लेना कि कैसे आप 399 अरिचार्ड सिर्फ 6 रुपे में कर सकते हो तो चले friends मैं अपना browser open कर रहा हूं और यहां पर type करना st help then enter करना है देन कुछ इस टाइब के इंटरफेस सो होगा friend यहां पर देख सकते हो st helping.com आ रहा है इस पर क्लिक करना है देन friend सबसे उपर सो हो रहा है geolute recharge rs399 only in rs6 इस पर क्लिक करना है friend तो आप देख सकते हो मैं ज़्यादा time waste न करते हुए आप पढ़ लेना जो पढ़ना हो मैं सिर्फ process की ही बात कर रहा हूं ठीक है friends तो जैसा कि यहां पर जो mean process मैं बता देना चाहता हूं यहां पर मैंने PayPal को with proof unlimited किया है जैसा कि आप लोग को अच्छे से पता है PayPal यूज करने के लिए सिर्फ हमें दो important चीज़ है एक Gmail या कोई भी email कोई जरूरी नहीं कि वो Google का ही mail हो किसी भी कोई Yahoo mail भी चलेगा और दूसरा है हर बार जितना बार आप sign up करोगे एक different डेविट और credit card चाहिए तो इसका भी मैंने solution निकाल लिया है इसमें आपको Gmail बनाने unlimited हर किसी को आता है हर कोई फस्ता है सिर्फ उसके पास card नहीं होता जी हां friends तो मैं इस वीडियो में main point यह ही है कि मैं आपको unlimited card बनाने का तरीका बताने जा रहा हूँ वो भी live मतलब live बना के मैंने दिखा है जिसका वीडियो मैं हला कि बता दूँगा बता दने के बाद समझ में अधर ठीक है otherwise आप click करके वो वीडियो देख लेना तो friend प्रोसेस की बात करते हैं सबसे पहले जिंगवाय अप्लिकेशन को डाउनलोड कर लेना है then sign up process complete कर लेना है friend third option में है यह join telegram channel join इसलिए करना है क्योंकि मैं जो suppose 400 रुपे का payment करोगे उसको जब return लेना होता है suppose आप अपने bank में लेना चाहते हो तो उसके लिए pay tm voucher की purchase करना बहुत ही ज़रूरी है तो इस link के थूरू telegram channel पे जैसे ही available होगा मैं message छोड़ दूँगा आप लोग purchase कर लेना fourth option में friends कुवेर application जैसे ही आप 400 रुपे यूज करोगे पेपल एकाउंट से 200 रुपे आपको free में मिल जाएंगे जिसके वज़े से 200 जो आपको free में मिलेगा यहां कुवेर application अब accept कर रहा है पेपल से payment तो 200 रुपे का आप जियू recharge कर लेना आपके जियू में 200 रुपे main balance मिल जाएंगे friend तो उसके लिए आपको download करना है complete करना है sign up और friend 6th option में मैंने दिया है कि अगर किसी को पेपल एकाउंट create करने नहीं आता है तो यहां पे click करेगा click here पे और create कर लेगा friend 7th option में है कि अगर आपको unlimited पेपल एकाउंट create करने with card के साथ में दिक्कत हो रही है तो इस 7th option को click करके इस वीडियो को आप देख लोगे इसमें मैंने all process बताया है कि कैसे आप virtual card create कर सकते हैं जी हां friends कोई आपके अगर कोई bank account है तो उससे virtual card कैसे create करोगे वो इसमें मैंने एक bank के साथ दिखाया है suppose अगर आपका different bank है तो please यहां पे comment करें सबसे नीचे कि मेरा ये bank है इसके साथ मैं virtual card कैसे create करूँगा तो मैं आपको sure help करूँगा then friend सबसे नीचे यहां पे आप देख सकते हो watch this video for all step click here मैंने पहले ही बताया था कोई भी जो लंबी वीडियो आप बनेगी उस पे मैं दो वीडियो बनाऊंगा एक जिसमें मैं सिर्फ बताऊंगा वरवली और दूसरा वीडियो जो step by step मैं करके बताऊंगा तो friend जिन की नहीं को अगर समझ में ना आया हो वो please इस जो red color से लिखा हुआ है watch this video for all steps इसको click करके इस video को देख ले मैं आसा करता हूं friend ये video आप लोग को बहुत पसंदा आगया होगा thank you for watching my video please like, share and subscribe thank you